नमस्कार दोस्तों वेदारम पर आपका स्वागत है और मैं हूँ आपकी दोस्त प्रियंका आरकुमार दोस्तों बच्चों की हैल्थ को लेकर हर माबाप परेशान रहता है उनके सारीरिक विकास, मानसिक विकास को लेकर हर माबाप को हमेशा ये चिंता बनी रहती है कि हमारे बच्चे का सारी रिक और मानसी की विकास जो हो अच्छे से हो दोस्तों हम सब जानते हैं कि बच्चे की सारी रिक और मानसी की विकास के लिए प्रोटीन बहुत ज़्यादा एहम भूमी का निभाता है आज के इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं कि किस उम्र के बच्चे के लिए कितनी प्रोटीन आउशक होती है और प्रोटीन सरीर के लिए आखिर जरूरी क्यों है तो चलिए आज का ये वीडियो हम शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक request है कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज मेरे इस वीडियो को like करें, share करें और अगर आप मेरे channel पर पहली बार आये हैं कि protein आखिर बच्चे के लिए आउशक क्यों होता है तो protein नई blood cells बनाने, tissues बनाने और nervous system के सही ढंसे कारे करने के लिए protein बेहद आउशक होता है बच्चे के सारीरिक विकास यानि कि उसकी muscles, bonds, organs, nails, hairs आदी के विकास और hormones के सही ढंसे कारे करने के लिए protein जो होती है बहुत ज़्यादा आउशक होती है या अपल सब्दों में अगर हम कहें कि बच्चे के संपूर्ण विकास के लिए protein जो होती है बेहद आउशक होती है जब बच्चे protein rich food लेते हैं तो उनका सरीर इस protein को simple amino acids के अंदर तोड़ देता है और ये amino acids जो होते हैं वो brain की जो power होती है जो मस्तिस्क की सकती को boost करते हैं या नि की बढ़ाते हैं तो हम ये कह सकते हैं कि बच्चे को alert रखने के लिए और उसे कुसागर गुद्धी वाला बनाने के लिए protein बेहद आउशक होती है अब बात करते हैं कि हम बच्चे की diet में कौन-कौन सी चीज सामिल करें जिससे बच्चे की protein के आउशकता पूरी हो सके तो दोस्तो protein rich foods जो होते हैं वो है dairy products, legumes, seeds, nuts, eggs, fish और poultry, meat आदी चीजें जो होती हैं इनसे protein sufficient मातरा में मिलती है यानि कि अगर हम बच्चे की diet में इन चीजों को add करते हैं तो बच्चे की daily routine की जो protein की आउशकता जो है वो पूरी हो सकती है दोस्तो अब बात करते हैं कि रोजाना बच्चे को कितनी protein की आउशकता होती है तो दोस्तो अगर आपका बच्चा 7-12 महिने का है तो उसे daily 11 gram protein की आउशकता होती है यानि कि उनकी इतनी प्रोटीन जो है उन्हें अपनी डाइट से डेली लेनी होती है दोस्तो जैसे कि लड़कियां जो होती है उनको प्रोटीन की लड़कों की तुलना में कम आउशकता होती है जैसे कि 14-18 साल के एक लड़के को 52 ग्राम प्रोटीन के आउशकता होती है अगर हम बच्चे को एक बार में पिलाते हैं तो वन फोर्थ केजी दूद में आठ ग्राम प्रोटीन होती है तो इस हिसाब से आप अंदाजा लगा कर अपने बच्चे की उम्र के हिसाब से उसकी डाइट सेट कर सकते हैं कि आपके बच्चे को डाइट में कौन-कौन सी चीज पूरी करने के लिए बच्चे को दिन में 3 बार फुल डाइट देनी चाहिए यानि कि संतुलित भोजन देना चाहिए और प्लस में 2 बार हमें स्नेक्स देना चाहिए जो डाइट है बच्चे की जो आहार है उसमें 3-4 अलग-अलग की फूड केटेग्री एड करनी चाहिए जैसे fruits हैं, अनाज है, dairy products हैं, आदी हम add करते हैं जब बच्चे की diet में तो अलग-अलग चीजों से उसकी protein के आउशकता पूरी हो जाती है अगर आप बच्चा बच्चा 8 साल का है तो 8 साल से ज्यादा की age के जो बच्चे हैं उनको dairy products तीन बार देने चाहिए बच्चों को protein powder देते हैं जो मेरा यह मानना है कि बिल्कुल गलत है क्योंकि protein powder जो होता है वो बच्चे की kidney और liver दोनों के लिए सांदे होता है और साथ ही जो calcium का absorption जो होता है वो भी protein powder की वज़े से परभावित होता है तो इसलिए protein powder आप बच्चे की वेट ज्यादा गेन करती है यानि कि वेट गेन करने के लिए उत्तरदाई होती है इसलिए आपको बच्चे को जितनी जरूरत है protein की आपको उतनी ही protein बच्चे को देनी चाहिए दोस्तों उमीद करती हूं आज का ये वीडियो आपके लिए काफी helpful रहेगा अगर ये वीडि कि आपको बच्चे को बच्चे को जितनी है sights आपको बच्चे को जितनी है वीडियो मैं आपको ठानी हैज आपको जी जए आपको बच्चे